Hello friends, welcome to our YouTube channel Taiyaribeginnerski। इस वीडियो के माध्यम से आपको जीके के क्वेश्चंस व्याख्या के साथ देखने को मिलेंगे। पूरा वीडियो देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, मराठा साम्राज्य में किस पेशवा को लड़ाकू पेशवा कहा जाता था? ए ऑप्शन है बाजीराव द्वितीय, बी ऑप्शन है बालाजी विश्वनाथ, सी ऑप्शन है बालाजी बाजीराव, डी ऑप्शन है बाजीराव प्रथम। तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मराठा साम्राज्य में बाजीराव प्रथम को लड़ाकू पेशवा कहा जाता था। बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु अप्रैल 2 1720 के पश्चात उनके पुत्र बाजीराव प्रथम को पेशवा नियुक्त किया गया। बाजीराव प्रथम को लड़ाकू पेशवा भी कहा जाता है क्योंकि वे शिवाजी के बाद गोरिल्ला युद्ध के सबसे बड़े प्रतिपादक थे। बाजीराव प्रथम व निजामुल मुल्क के बीच मार्च 1728 में पालखेड़ा का युद्ध हुआ, जिसमें बाजीराव प्रथम विजयी हुए। वहीं मार्च 1737 में बाजीराव प्रथम ने दिल्ली पर आक्रमण किया और मुगल बादशाह मोहम्मद शाह को दिल्ली छोड़ने पर विवश कर दिया। बाजीराव प्रथम दिल्ली पर आक्रमण करने वाले प्रथम पेशवा थे। अगला क्वेश्चन है, कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ए ऑप्शन है 1773 का विनायक अधिनियम, बी ऑप्शन है 1784 का पिट्स इंडिया अधिनियम, सी ऑप्शन है 1793 का चार्टर अधिनियम, डी ऑप्शन है 1813 का चार्टर अधिनियम। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। A is the correct answer. इस 1773 के विनायक अधिनियम या रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल के रूप में वॉरेन हेस्टिंग्स को नियुक्त किया गया था। इसी अधिनियम के तहत कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई और उसका प्रथम मुख्य न्यायाधीश एलिजा इप्पे तथा तीन अन्य न्यायाधीशों के रूप में चैम्बर्स, लेमेस्टर व हाइड को नियुक्त किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकार का गठन कहाँ किया गया था? ए ऑप्शन है इलाहाबाद में, बी ऑप्शन है बलिया में, सी ऑप्शन है वाराणसी में, डी ऑप्शन है गोरखपुर में। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वर्धा में जुलाई 1942 में आयोजित कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में भारत छोड़ो आंदोलन पर एक प्रस्ताव पारित किया गया था। इस आंदोलन के समय देश के कई क्षेत्रों में ब्रिटिश शासन समाप्त हो गया और समानांतर सरकारें स्थापित की गईं। उत्तर प्रदेश के बलिया में गांधीवादी नेता चित्तू पांडे के नेतृत्व में पहली समानांतर सरकार स्थापित हुई थी। वहीं पश्चिम बंगाल के मिदनापुर में तामलुक नामक स्थान पर दिसंबर 1942 में तामलुक जातीय सरकार की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स सिद्धांत को किस गवर्नर जनरल ने प्रारंभ किया था? तो ये ऑप्शन है लॉर्ड कर्जन, बी ऑप्शन है लॉर्ड लिटन, सी ऑप्शन है लॉर्ड डलहौजी, डी ऑप्शन है लॉर्ड वेलेजली। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, लॉर्ड डलहौजी। और लॉर्ड कर्जन जो दिया गया है तो 1905 में जो बंगाल विभाजन हुआ था उस समय जो गवर्नर थे वो कौन थे? Lord Curzon.
वर्ष 1848 से 1856 तक लॉर्ड डलहौजी गवर्नर जनरल रहे, जिसने एक नई नीति अपनाई जिसे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स सिद्धांत अथवा विलय नीति कहा जाता है। यह सिद्धांत इस तर्क पर आधारित था कि यदि किसी शासक की मृत्यु हो जाती है और उसका कोई पुरुष उत्तराधिकारी नहीं है तो उसकी रियासत हड़प ली जाएगी, यानी कंपनी के भूभाग का हिस्सा बन जाएगी। इस सिद्धांत के आधार पर एक के बाद एक कई रियासतें जैसे कि सतारा, संबलपुर, उदयपुर, नागपुर और झांसी अंग्रेजों के हाथों में चली गई। अंततः ईस्ट इंडिया कंपनी ने वर्ष 1856 में अवध को भी अपने में कब्जे में ले लिया था। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव किसका माना जाता है? ए ऑप्शन है भारत सरकार अधिनियम 1935, बी ऑप्शन है सोवियत संघ का संविधान, सी ऑप्शन है ब्रिटिश संविधान, डी ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका का सिद्धांत। तो इसका ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत के संविधान के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव भारत सरकार अधिनियम 1935 माना जाता है। इस अधिनियम के तहत केंद्र व राज्यों के बीच शक्तियों का बंटवारा किया तथा राज्य में द्वैध शासन समाप्त कर केंद्र में द्वैध शासन लागू किया गया। इस अधिनियम के द्वारा ही भारत में सर्वप्रथम संघीय शासन प्रणाली की नींव रखी गई। संघ की दो इकाइयाँ थी, ब्रिटिश भारतीय प्रांत तथा देसी रियासतें। भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत ही संघ लोक सेवा आयोग, प्रांतीय सेवा आयोग तथा संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय उपमहाद्वीप किसका भाग था? ए ऑप्शन है गोंडवाना लैंड, तो इसका ए ऑप्शन ही बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत एक विशाल भूभाग है जिसका निर्माण विभिन्न भूगर्भीय कालों के दौरान हुआ है और जिसने इसके उच्चावचों को प्रभावित किया है। कुछ प्रमाणों के आधार पर सिद्धांतों की सहायता से भूगर्भ शास्त्रियों ने इन भौतिक आकृतियों के निर्माण की व्याख्या करने की कोशिश की है। इस प्रकार का एक सर्वमान्य सिद्धांत है प्लेट विवर्तनिक का सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार पृथ्वी की ऊपरी जो परपटी है 7 बड़ी एवं कुछ छोटी प्लेटों से बनी है। इन प्लेटों में लाखों वर्षों से हो रही गति के कारण महाद्वीपों की स्थिति तथा आकार में परिवर्तन आया है। भारत की वर्तमान स्थलाकृति का विकास भी इसी प्रकार की गतियों से हुआ है। अर्थात भारत का सबसे प्राचीन भाग प्रायद्वीपीय भाग गोंडवाना लैंड का एक हिस्सा है। गोंडवाना लैंड के विशाल क्षेत्र में भारतीय उपमहाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका एवं अंटार्कटिका के क्षेत्र शामिल थे। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय राज्य की समुद्री तटीय सीमा सबसे छोटी है? ए ऑप्शन है केरल, बी ऑप्शन है गुजरात, सी ऑप्शन है गोवा और डी ऑप्शन है ओडिशा। तो इसका गोवा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
भारतीय समुद्र की कुल लंबाई 7516.6 किलोमीटर है। इनमें से भारतीय मुख्य भूमि का तटीय विस्तार 6300 किलोमीटर तथा द्वीप क्षेत्र अंडमान निकोबार एवं लक्षद्वीप का संयुक्त विस्तार 1216.6 किलोमीटर है। भारतीय समुद्र तट पर 9 राज्य तथा 4 केंद्र शासित प्रदेश है। प्रश्न के अंतर्गत या प्रश्न अंतर्गत दिए गए भारतीय राज्यों की समुद्री तटीय सीमा की लंबाई इस प्रकार होगी। गुजरात की जो तटीय सीमा है सबसे ज़्यादा लंबी है और यह क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है तो याद रखिएगा, ठीक है। ओडिशा, फिर गोवा। इस प्रकार गुजरात सबसे लंबी समुद्री तटीय सीमा वाला राज्य है तथा गोवा सबसे छोटी समुद्र तटीय वाला राज्य है। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ए ऑप्शन है नंदा देवी, बी ऑप्शन है कॉमेट, सी ऑप्शन है नंदाकोट, डी ऑप्शन है K2 Godwin Austen. तो इसका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी K2 Godwin Austen है जो काराकोरम पर्वत श्रृंखला में स्थित है। इस पर्वत शिखर की ऊंचाई 8611 मीटर है। प्रश्न के अनुसार नंदा देवी पर्वत की ऊंचाई 7817 मीटर है जो कि उत्तराखंड राज्य में अवस्थित है। वहीं कामेट पर्वत की लंबाई 7756 मीटर है और नंदाकोट पर्वत की लंबाई 6861 मीटर है, जो दोनों के जो पर्वत की स्थिति है वो उत्तराखंड राज्य में आती है। ठीक है, तो नंदा देवी पर्वत, कामेट पर्वत और नंदकोट पर्वत सभी कहाँ पर हैं? तो ये उत्तराखंड राज्य में अवस्थित हैं। अगला क्वेश्चन है, पर्वतीय स्लोपों या हिल स्लोप्स पर मृदा अपरदन को किस प्रकार नियंत्रित किया जा सकता है? ए ऑप्शन है सोपान कृषि, बी ऑप्शन है पट्टीदार खेती, सी ऑप्शन है समोच्च रेखीय जोताई, डी ऑप्शन है वन रोपण। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हिल स्लोप्स जो होती हैं उन पर मृदा अपरदन को समोच्च रेखीय जोताई के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। मृदा के आवरण का विनाश ही मृदा अपरदन कहलाता है। मृदा अवरदन के प्रमुख कारण वनों उन्मूलन मतलब कि वनों की कटाई, अति सिंचाई, अनियंत्रित चराई आदि है। वहीं मृदा अपरदन को रोककर उसकी उर्वरता को बनाए रखना मृदा संरक्षण कहलाता है। प्रश्न के अनुसार पर्वतीय स्लोप्स तथा तीव्र ढाल वाली भूमि पर समोच्च रेखाओं के अनुसार जुताई व मेड़ बनाने से पानी के बहाव में रुकावट आती है तथा मृदा पानी के साथ नहीं बहती है और मृदा का अपरदन नियंत्रित हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय नदी का अंतर्देशीय जल निकास है? ये ऑप्शन है लूनी नदी। तो ये लूनी नदी जो है वो कहाँ पर है? तो ये राजस्थान राज्य में है और ये सबसे बड़ी राजस्थान की नदी है। अरावली के पश्चिम में लूनी राजस्थान का सबसे बड़ा नदी तंत्र है। यह पुष्कर के समीप दो धाराओं सरस्वती और सागरमती के रूप में उत्पन्न होती है जो गोविंदगढ़ राजस्थान के निकट आपस में मिल जाती है। यहाँ से यह नदी अरावली पहाड़ियों से निकलती है और लूनी कहलाती है। तिलवाड़ा तक यह पश्चिम दिशा में बहती है और तत्पश्चात दक्षिण पश्चिम दिशा में बहती हुई कच्छ के रण में जा मिलती है। यह संपूर्ण नदी तंत्र अल्पकालिक है, इसलिए लूनी नदी का अंतर्देशीय जल निकास है। और ये यहाँ पर तिलवाड़ा नहीं होगा, यहाँ होगा दिलवाड़ा। ओके, अगला क्वेश्चन है, सुंदरी वृक्ष किसकी एक विशेष प्रकार की वनस्पति है? ए ऑप्शन है ज्वारीय वन, बी ऑप्शन है कंटक वन, सी ऑप्शन है टैगा वनस्पति, डी ऑप्शन है पर्वत वनस्पति। तो सुंदरी वृक्ष जो है ज्वारीय वन की एक विशेष प्रकार की वनस्पति है। मैंग्रोव वन अथवा ज्वारीय वन एक प्रकार के वानस्पतिक वन होते हैं। यह तटवर्ती क्षेत्रों जहाँ ज्वार भाटा आते हैं वहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण वनस्पति है, जिसमें पौधों की जड़ें पानी में डूबी रहती हैं। गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी नदियों के डेल्टा भाग में यह वनस्पति मिलती है। प्रायः गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में सुंदरी वृक्ष जैसी वनस्पति पाई जाती है, जो एक औषधीय गुण वाली वनस्पति है। अगला क्वेश्चन है, मुख्य आयरन एवं स्टील उद्योग किस पठार में अवस्थित है? ए ऑप्शन है मालवा, बी ऑप्शन है दक्कन, सी ऑप्शन है छोटा नागपुर, डी ऑप्शन है तेलंगाना। तो मुख्य आयरन व स्टील उद्योग जो है छोटा नागपुर प्लांट्यू में अवस्थित है। अगला क्वेश्चन, सॉरी इसका डिस्क्राइब होगा। छोटा नागपुर बिहार राज्य के दक्षिण में अवस्थित है, जिस पर महानदी, स्वर्णरेखा, सोन व दामोदर नदियां बहती हैं। छोटा नागपुर पठार को भारत का रूर भी कहा जाता है, क्योंकि खनिज भंडार जैसे आयरन व स्टील उद्योग की दृष्टि से यह भारत का सबसे संपन्न क्षेत्र है। इस पठार के अंतर्गत कई अन्य मझोले और छोटे पठार हैं, जैसे कि रांची, हजारीबाग, सिंहभूम, धनबाद, पलामू आदि। ओके, अगला क्वेश्चन है, कौन सा तत्व सूर्य में सर्वाधिक पाया जाता है? ए ऑप्शन है हाइड्रोजन, बी ऑप्शन है krypton, C option oxygen, D option है आर्गन। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित है, जो कि अत्यधिक गर्म गैसों से बना है। सूर्य एक गैसीय पिंड है और इसलिए इसकी संरचना अन्य ग्रहों से भिन्न है। सूर्य सबसे आंतरिक परत में नाभिकीय भट्टी की तरह प्रक्रियाएं चलती रहती हैं। वहीं सूर्य में द्रव्यमान के हिसाब से हाइड्रोजन की मात्रा लगभग 70.52%, हीलियम की मात्रा 27.57%, ऑक्सीजन की मात्रा लगभग 0.96%, कार्बन की मात्रा 0.31% तथा अन्य तत्वों की मात्रा लगभग 1.00% से भी कम है। अतः प्रश्नानुसार हाइड्रोजन नामक तत्व सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है और सबसे कम मात्रा में क्या पाया जाता है? तो कार्बन सबसे कम मात्रा में पाया जाता है। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के प्रश्न उत्तर। कैसा लगा आपको वीडियो ज़रूर बताइए। लाइक कमेंट शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए। कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा, कुछ सजेशन करना चाहते हैं सजेशन कीजिए, कोई क्वेरी है तो उसे भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। वीडियो की अगर पीडीएफ चाहिए तो Telegram group को ज्वाइन कीजिए, वीडियो के लिंक में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए।